DSSSB PGT के इम्तिहान में पूछे गए उर्दू के कुछ अहम सवालात को हम डिस्कस कर रहे हैं। इससे मुतल्लिक कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पिछली वीडियो में डिस्कस किए जा चुके हैं, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है। अगर आप लोग ने हमारी वो क्लास नहीं देखी है तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि ज़रूर देखिए। चलिए आज का हमारा पहला सवाल जो है उसमें ये पूछा जा रहा है कि कवायद का वह हिस्सा जिसमें जुमलों से बहस की जाती है उसे हम क्या कहते हैं? तो उसे इल्म नहव कहते हैं, ठीक है ना। अगले सवाल में मारफियात का ताल्लुक किससे है? तो लिसानियात से है। लिसानियात क्या होता है? ज़बान के साइंसी मुतालिया को लिसानियात कहते हैं। अरस्तु की मशहूर ज़माना किताब है बूतीका, इसका उर्दू में तर्जुमा किसने किया था? तो बूतीका का उर्दू में तर्जुमा तीन लोगों ने किया। एक तो अज़ीज़ अहमद ने किया, इसके अलावा शम्सुर रहमान फ़ारूकी ने और जमील जालबी ने भी। तीन लोगों ने बूतीका का उर्दू में तर्जुमा किया है। क्वेश्चन नंबर फोर, यहाँ पे रुबाइयात ख़य्याम का उर्दू में मंजूम तर्जुमा किसने किया पूछा जा रहा है। तो आदिल असीर देहलवी ने रुबाइयात ख़य्याम का उर्दू में तर्जुमा किया। क्वेश्चन नंबर पाँच है कि उर्दू शायरी के आबा में शुमार ज़हूरुद्दीन हातिम के हम अस्र क्या कौन थे? तो नज़ीर तो नहीं थे, इंशा और आतिश भी नहीं थे। फ़ुग़ां जो थे ये हातिम के हम अस्र शायर हैं, यानी बी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। उर्दू में कुरान शरीफ के पहले तर्जुमे का एजाज़ किसे हासिल है? तो शाह रफ़ीउद्दीन ने सबसे पहले उर्दू में कुरान शरीफ का तर्जुमा किया था। अगला सवाल है कि तख्लीकी तर्जुमे के ज़ुमरे में क्या आता है? तो तख्लीकी तर्जुमा के ज़ुमरे में आता है मुतदिल तर्जुमा, चौथा वाला ऑप्शन सही होगा। क्वेश्चन नंबर आठ है, राम बाबू सक्सेना के मुताबिक किसका ज़माना उर्दू शायरी की सबसे बड़ी तरक्की का ज़माना है, या फिर उर्दू शायरी का अहद ज़र्री, अहद ज़र्री यानी कि golden period of Urdu poetry किन के ज़मानों को कहा जाता है? तो मीर और सौदा के ज़माने को, मीर तकी मीर और मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा, इनका ज़माना बकौल राम बाबू सक्सेना उर्दू शायरी की सबसे बड़ी तरक्की का ज़माना, या फिर यूँ कहें कि उर्दू शायरी का अहद ज़र्री है।
नवाब मिर्ज़ा शौक की मशहूर मसनवी कौन सी है? तो नवाब मिर्ज़ा शौक की जो मशहूर मसनवी है उसका नाम है ज़हर इश्क, जिसकी हीरोइन का नाम क्या होता है? मह जबीं होता है। मह जबीं इसकी हीरोइन है। याद रखिएगा ये एक ऐसी मसनवी है जिसमें माँ फ़ौकुल फितरत अनासिर बिल्कुल इस्तेमाल नहीं किए गए हैं। जो मिर्ज़ा शौक हैं इनका असली नाम भी कभी कभी पूछ देता है, तो याद रखिएगा तसद्दुक हुसैन इनका असली नाम है। रमूज़ुल आरिफीन ये मसनवी है, इसके खालिक कौन हैं? तो मसनवी रमूज़ुल आरिफीन के खालिक हैं मीर हसन। जी हाँ, यही मीर हसन जिन्होंने मसनवी सेहरुल बयान लिखी थी। मीर हसन ने छोटी बड़ी कुल मिलाकर के बारह मसनवियाँ लिखी। बारह सभी जो मसनवियाँ हैं उनका नाम मैं बोल रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा। नकल कलावनत, नकल ज़न फ़ाहिशा, हिजवे कसाई, नकल कसाई, मसनवी शादी आसिफुद्दौला, मसनवी रमूज़ुल आरिफीन जो आपसे पूछा है, मसनवी हिजवे हवेली, गुलजार इरम, ये भी इम्पोर्टेंट है, पूछा जाता है। गुलजार इरम ये भी किसकी मसनवी है? मीर हसन की ही है। इसके अलावा मसनवी दर तहनीत ईद, मसनवी दर वस्फ़ कश्फ़ जौहर और मसनवी दर खान नेमत, ये सभी मसनवियाँ भी मीर हसन की है। और इनमें सबसे ज़्यादा जो मशहूर मसनवी है वो मसनवी सेहरुल बयान है। ठीक है, मसनवी सेहरुल बयान जिसके मानी है बयान का जादू, ये सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में आसिफुद्दौला के ज़माने में इन्होंने लिखी थी। मसनवी सेहरुल बयान को गिलक्रिस्ट की फरमाइश पे मीर शेर अली अफसोस के मुकदमा के साथ 1805 ईस्वी में हिंदुस्तानी प्रेस कलकत्ता से छापा गया था। मसनवी सेहरुल बयान को रशीद हसन खान ने मुरत्तब किया। मसनवी सेहरुल बयान को इसमें बामुसम्मा कहा जाता है। इसमें बामुसम्मा मसनवी सेहरुल बयान है। मोहम्मद हुसैन हाली ने इस मसनवी के बारे में लिखा कि ज़माने ने इसकी सेहर बयानी पर तमाम शोरा और तज़किरा नवीसों से महज़र शहादत लिखवाया। हाली कहते हैं इस मसनवी के बारे में कि सेहरुल बयान को सबसे बेहतरीन मसनवी करार दिया जा सकता है, यानी कि हाली के मुताबिक उर्दू की सबसे बेहतरीन मसनवी सेहरुल बयान किसकी है? मीर हसन की ही है। उनकी एक और मसनवी आपसे पूछ दिया गया है रमूज़ुल आरिफीन। ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, हिंदुस्तान में तर्जुमा का पहला इदारा जहां मुनज़्ज़म और बाकायदा तौर पर अरबी, फ़ारसी और संस्कृत से उर्दू में तर्जुमे हुए। तो देखो, फोर्ट विलियम कॉलेज मैंने आपको बताया था 1800 ईस्वी में बना था, जिसका मकसद था अंग्रेज़ों को हिंदुस्तानी ज़बान और हिंदुस्तानी तहज़ीब व तमद्दुन से आशना कराना। तो जब ये कॉलेज बन गया लॉर्ड वेलेज़ली के हुक्म पे, तो जॉन गिलक्रिस्ट को शोबा हिंदुस्तानी का सदर बनाया गया और जॉन गिलक्रिस्ट ने उस वक्त के जितने भी मायानाज मुसन्निफ़ीन थे सबको जमा किया और उसने अरबी, फ़ारसी और संस्कृत की जो मायानाज किताबें थीं उनका उर्दू ज़बान में तर्जुमा कराया। यानी कि हम कहें कि फोर्ट विलियम कॉलेज ने ही पहली बार मुनज़्ज़म और बाकायदा तौर पर अरबी, फ़ारसी और संस्कृत से उर्दू में तर्जुमे कराए। तो ये बात बिल्कुल दुरुस्त है, यानी पहला वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। फोर्ट विलियम कॉलेज के 25 साल बाद यानी कि 1825 ईस्वी में एक और कॉलेज बना था। इसका मकसद था हिंदुस्तानियों को अंग्रेज़ी और मगरबी उलूम से वाकिफ़ कराना। 1825 में एक मदरसा पहले से चलता था, मदरसा गाज़ीउद्दीन ख़ान के नाम से। उस मदरसा की ही तारीख़ी इमारत में 1825 में दिल्ली कॉलेज कायम किया गया, जिसके पहले जो प्रिंसिपल थे वो Henry Taylor, mister Joseph Henry Taylor बने। और इस कॉलेज से वाबस्ता बहुत सारे जो स्टूडेंट्स और जो इसके असातिज़ा थे उन्होंने उर्दू अदब की बहुत सारी खिदमत अंजाम दी। उनमें जो कुछ अहम नाम है वो आपको डॉक्टर रामचंद्र का नाम काफ़ी अहमियत का हामिल है। उन्होंने एक रिसाला जारी किया था डॉक्टर रामचंद्र ने, उसका नाम था फ़वाइदुन नाज़रीन। इसके अलावा डॉक्टर रामचंद्र ने एक और रिसाला जारी किया था जिसका नाम था मुहिब्बे हिंद। ठीक है ना। जो लोग अहम अहम लोग दिल्ली कॉलेज से वाबस्ता थे उनमें कौन कौन हैं? तो मौलवी ममलूक अली, मौलवी इमाम बख्श साहबाई, मास्टर रामचंद्र, प्यारे लाल और मौलवी ज़काउल्लाह वगैरह अहमियत के हामिल हैं। चलो अगला सवाल जो है वो आप लोग देख पा रहे होंगे और इसका जवाब आप लोग अगर तीन वाला चूज़ कर रहे हैं तो आपका जवाब गलत है। जी हाँ, मसनवी कुतुब मुश्तरी में मोहम्मद कुली कुतुब शाह की मुआशिका की दास्तान है। तो रूपमती नहीं, जो मोहम्मद कुली कुतुब शाह होता है, उसकी जो माशूका होती है वो कौन होती है? तो उस माशूका का नाम होता है भागमती। लेकिन यहाँ पे फूलमती लिखा है ना, रूपमती लिखा है ना, तो ये गलत है, फूलमती भी गलत है, भागमती नाम होता है, ठीक है ना। यानी कि पहला वाला ऑप्शन हमारा सही होगा। ये जो मसनवी कुतुब मुश्तरी है किसने लिखी थी? तो ये लिखी थी मुल्ला वजही ने। कब? 1609 ईस्वी में, कुली कुतुब शाह की फरमाइश पे। इसमें टोटल 12 किरदार हैं, ठीक है, 12 किरदार हैं इसमें, और इसको इन्होंने 12 दिन में ही मुकम्मल कर लिया था। इसके किरदारों की बात करें तो इब्राहिम कुतुब शाह, मोहम्मद कुली कुतुब शाह, हीरोइन जो कि बंगाल की शहजादी थी भागमती जिसका नाम था वो, उसके बाद उसकी बहन का नाम ज़ोहरा था जो कि एक अहम किरदार है इस मसनवी का। इसके अलावा एक मिर्रीख खान इस मसनवी का किरदार है जो कि काफ़ी मशहूर है, मिर्रीख। मिर्रीख के अलावा उतारिद, ये भी एक अहम किरदार है जो कि मुसव्विर होता है और इसका शौक़ होता है लड़कियों की, खूबसूरत औरतों की तस्वीरें जमा करना। असद खान, सुलखन परी, मोहताब परी और दीगर किरदार हैं। तो ये कुतुब मुश्तरी गोलकुंडा की पहली तबाज़ाद मसनवी आप याद रखेंगे। अगला सवाल जो है उसमें ये पूछा जा रहा है कि मीर गुलाम हुसैन ज़ाहिद के शागिर्द जिन्होंने उर्दू अदब की एक शाहकार मसनवी लिखी, उनका क्या नाम है? तो वह है मीर हसन। मीर हसन ये पैदा हुए कब? 1199 हिजरी बमुताबिक 1737 ईस्वी में दिल्ली में, और 1784 ईस्वी में नहीं, 1786 ईस्वी में इनका इंतकाल हुआ था। कहाँ पे? लखनऊ में। इनकी 12 मसनवियाँ मैंने बता, बता दी आपको पहले ही, और इनकी जो सबसे मशहूर मसनवी है वो मसनवी सैरुल बयान है, 1784 में इन्होंने लिखी थी। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 14, इब्ने निशाती की एक मायानाज तख्लीक। ये इब्ने निशाती जो हैं इन्होंने भी एक मसनवी लिखी थी जिसका नाम क्या है? फूल बन है। तो फूल बन ये मसनवी इब्ने निशाती की बहुत ज़्यादा मकबूल और मशहूर मसनवी है। इन्होंने दस सौ छाछठ ईस्वी बमुताबिक सोलह सौ सॉरी दस सौ छाछठ हिजरी बमुताबिक सोलह सौ पचपन ईस्वी में ये फूलबन मसनवी लिखी थी, जो कि एक इश्किया मसनवी है जिसमें टोटल सत्रह सौ चौवालीस अशार हैं। ये पूछा जाता है इसमें कितने अशार हैं? सत्रह सौ चौवालीस अशार हैं। सैयद अहमद खां हुनर ने मसनवी फूलबन के जवाब में एक और मसनवी लिखी थी जिसका नाम क्या था?
दर्पण था। चलो आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, मसनवी गुलजार इरम के खालिक कौन है? अभी मैंने बताया मीर हसन की बारह मसनवियाँ, उसमें से गुलजार इरम भी एक मसनवी थी। गुलजार इरम रमूज़ुल आरिफीन और मसनवी शादी आसिफुद्दौला और मसनवी सिरुल बयान, ये इनकी कुछ ख़ास मसनवियाँ जो कि अक्सर पूछी जाती हैं। अगले सवाल में पूछा जा रहा है आपसे कि सिराज औरंगाबादी की एक अहम और मारूफ मसनवी जिसमें उन्होंने अपनी ज़िंदगी का मुअस्सिर वाक़या बयान किया, उसका नाम क्या है? तो बूस्तान ख़याल है। बूस्तान ख़याल ये सिराज औरंगाबादी की है। बताइए, बूस्तान ख़याल एक दास्तान भी है, वो किसकी है? कमेंट में आप लोगों को बताना है, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। मनोहर और मदमालती के इश्क की दास्तान किस मसनवी में बयान की गई? तो नुसरती की मसनवी है गुलशन इश्क। नुसरती की तीन मसनवियाँ हैं, अली नामा, गुलशन इश्क और तारीख़ इस्कंदरी। गुलशन इश्क में इन्होंने मनोहर और मदमालती के इश्क की दास्तान बयान की है। अगला सवाल है कि गोलकुंडा जैसी अजीम सल्तनत का फरमा रवा, हैदराबाद शहर का बानी, उर्दू का एक रफ़ीउल मर्तबत शायर, मुंदरजा बाला कलमात किसके लिए इस्तेमाल हुए हैं? तो ये जो कलमात हैं वो कुली कुतुब शाह के लिए इस्तेमाल हुए हैं। कुली कुतुब शाह को बारह प्यारियों का आशिक कहा जाता है। इन्होंने उर्दू में सबसे ज़्यादा तखल्लुस इस्तेमाल किए, कहा जाता है कि इन्होंने सत्रह तखल्लुस इस्तेमाल किए। इनका ये उर्दू और फ़ारसी के अलावा तुर्की ज़बान में भी शायरी, सॉरी तुर्की ज़बान में नहीं, तेलुगु ज़बान में, तेलुगु ज़बान में भी ये शायरी करते थे। तरकुमान और कुतुब शाह और मानी, ये सब इनके तखल्लुस थे। तो बारह प्यारियों का आशिक। और सबसे अहम बात, उर्दू के पहले साहिब दीवान शायर ये माने जाते हैं। उर्दू के पहले साहिब दीवान शायर कुली कुतुब शाह को माना जाता है। दरसी किताबों की फराहमी के वास्ते दारुत तर्जुमा का क़याम किस यूनिवर्सिटी में अमल में आया था? तो उस्मानिया यूनिवर्सिटी में। उस्मानिया यूनिवर्सिटी में आपको कब? तो उस्मानिया यूनिवर्सिटी बनी थी आपकी 1817 ईस्वी में। 1817 में कि 1917 में? 1917 ईस्वी में। 1917 ईस्वी में दारुत तर्जुमा उस्मानिया हैदराबाद का क़याम हुआ था। ठीक है, कहाँ पे? हैदराबाद में। और आपसे क्वेश्चन क्या पूछा है कि दरसी किताबों की फराहमी के वास्ते दारुत तर्जुमा का क़याम किस यूनिवर्सिटी में हुआ था? तो इसी उस्मानिया यूनिवर्सिटी में।
मसनवी सेरुल बयान किस फरमा रवा के नाम मानून है? तो मसनवी सेहरुल बयान जो मीर हसन की है, ये नवाब आसिफुद्दौला के नाम मानून की गई थी। बारह मासा का एक नमूना क्या है? देखो, बारह मासा जो होता है एक हिंदी की सिन्फ होती है जिसमें शायर क्या करता है कि एक हिंदू ब्राह्मण औरत के जज्बात को साल के हर महीने में उसकी, जिसका हस्बैंड यानी कि पति उसे छोड़ के विदेश में रहता है, तो उसके जज्बात को वो शेर की शक्ल में बयान करता है, तो वो बारहमासा होता है। ठीक है, बारहमासा अमूमन आषाढ़ या सावन के महीने से शुरू होता है। ये जो बारहमासा की बात की जा रही है, बारहमासा नमूना इनमें से कौन सा है? तो बिकट कहानी बारहमासा का नमूना है। ये जो बिकट कहानी है ये किसकी है? अफजल झंझानवी की। कुछ लोग इनको अफजल पानीपति भी कहते हैं, अफजल पानीपति की है। इसको शुमाली हिंद की पहली बाज़ाब्ता मसनवी तस्लीम किया जाता है बिकट कहानी को। बिकट कहानी की ज़बान की बुनियाद खड़ी बोली है। बिकट कहानी पहली बार रिसाला कदीम उर्दू में शाये हुई थी। बिकट कहानी को नूरुल हसन हाशमी और मसूद हुसैन खान ने मिलकर तरतीब किया दिया था। ठीक है ना, तो ये बिकट कहानी बारहमासा का एक नमूना है। फजली ने किस असर को नसर के कालिब में ढाल कर शोहरत अबदी हासिल की? फजल अली फजली, आपको ध्यान रखना है कि इन्होंने मशहूर दास्तान लिखी थी जिसका नाम था करबल कथा। करबल कथा ये फजल अली फजली की दास्तान है। हुसैन।